नमस्कार दोस्तों, सस्टेनेबल Structure में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं डिस्कस करूंगा Staad Pro पे। Staad Pro पे बेसिकली आज का टॉपिक है वो है Support apply करना। Support कैसे अप्लाई किया जाता है, क्योंकि Support में मेन, मेन जो पॉइंट होता है मटेरियल असाइन करने के बाद वो Support होता है। अगर मैं Support apply नहीं करता हूँ तो आपका Structure सक्सेसफुल एनालिसिस नहीं हो पाएगा। तो उस सक्सेसफुल एनालिसिस के लिए सबसे पहले आपको जिन मटेरियल असाइन करने के बाद Support apply करना ज़रूरी होता है। तो चलते हैं दोस्तों कैसे Support apply करना है। तो सबसे पहले मैं ओपन करूंगा Staad Pro, Staad Pro file. ये मैंने एनालिसिस कर रखा हूँ, आप देख सकते हैं। मैं इसका हर एक पॉइंट दिखाता हूँ। ये हर एक पॉइंट है, अलग-अलग हेड सेक्शन पे है, लेकिन जो Support है इसका ये देख सकते हैं आप, ये जो देख रहे हैं इसका बेस वो Support है। तो Support apply करने के लिए आप कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं और क्या है वो अप्लाई करने का प्रोसेस, चलते हैं। तो यहाँ पे आप ज्योमेट्री देख सकते हैं। ज्योमेट्री के बाद जनरल, जनरल में ही जो मेरा, अ, मटेरियल असाइन होता है सेक्शन डेटाबेस, वो जनरल तक सीमित रहता है। जनरल के बाद का जो प्रोसेस होता है, जनरल के जस्ट बाद जो प्रोसेस है वो है Support apply करना। Support apply करने के लिए क्या करना है, Support पे आएंगे। Support पे आने के बाद ये मैंने Support apply कर रखा हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ। ये डिलीट कर दिया हूँ तो आप देख सकते हैं इसका Support यहाँ से ख़त्म हो गया। आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे क्रिएट करेंगे। क्रिएट पे करने, क्रिएट करने के बाद फिर से मैं बता देता हूँ, आप जैसे ही यहाँ पे ज्योमेट्री जनरल और Support पे आएंगे तो ये बॉक्स ओपन होगा, सपोर्ट्स होल Structure, पूरे स्ट-, पूरे Structure का सपोर्ट्स। तो यहाँ पे आपको क्रिएट का ऑप्शन आएगा, क्रिएट पे क्लिक करेंगे और ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद यहाँ पे सपोर्ट टू आएगा। अब सपोर्ट टू तो आ गया। अब Support को अप्लाई करने के लिए क्या करना है, ये जो बेस पॉइंट है, इसका जो बेस पॉइंट है, जितने भी बेस पॉइंट है उसको सिलेक्ट करना है। कैसे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आएंगे और front view, sorry view from Z direction, Z direction side view करेंगे। साइड व्यू जैसे करेंगे आपका ये व्यू नजर आएगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, उसका जो बॉटम पॉइंट है उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप आइसोमेट्रिक व्यू पे क्लिक कर देंगे। आइसोमेट्रिक व्यू करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो बेस पॉइंट है ये सब सिलेक्ट हो गया है। यहाँ पे Support मेरा सिलेक्ट है और यहाँ पे क्या करेंगे, assign to select node, selected node, जो मेरा सिलेक्टेड नोड है उसको असाइन करना है। यहाँ पे असाइन पे क्लिक करेंगे और यस कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा Support कंप्लीट हो गया है। अब Support में कैसा Support है ये आप देख सकते हैं, ये फिक्स टाइप Support है।
ये फिक्स सपोर्ट है, आप यहाँ से देख सकते हैं चार support, support one, support two, support three. आप जैसे यहाँ पे आप सेलेक्ट कीजिएगा 45, ये देख सकते हैं ये सेलेक्ट है मेरा। उसके बाद 35 पे आ गए, 15 एस टू। तो दोस्तों सपोर्ट तक का यहाँ तक रहा सपोर्ट को अप्लाई करने का। नेक्स्ट है लोड अप्लाई करना, लोड एंड डेफिनेशन। लोड कैसे अप्लाई करेंगे, क्या प्रोसेस है अप्लाई करने का, तो दोस्तों उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल से बताऊंगा। अभी के लिए इतना। धन्यवाद दोस्तों मेरे इस वीडियो को देखने के लिए।